यह चुनाव आपको कहा जाता हुआ दिख रहा है भारती जनता पार्टी हैट्रिक करेगी करेगी और करेगी विफक्ष कहा रहा है कि 400 पार की पहले मोदी जी बात कर रहे थे अब नहीं कर रहे हैं मैं देख रहा हूं कि यह आधी है आधी कि वो नेता नहीं कर पार रहे हैं कि वह एजन ना टैनिकर पार है एक आपका बयान था कि कॉंग्रेस अगर आई सत्ता के अंदर तो यह राम मंदर का फैसल हां पलट देगी यह क्या यह मेरा बयान नहीं है यह बयान है कांग्रेस के विस्वस्त सलाहकार का, और उन्होंने निर्रे करके लिया है, हम राम लजा को फिर से एक बाद टेंट में बेच के ही रहेंगे। लालू जी निमुरे मुस्लिम आरक्षन की बात कही और उन्होंने बुला कि मुस्लिम आरक्षन होना चाहिए। उन्होंने आरक्षन होना कि इतना ही कहा नहीं जाने, उन्हों ये कहा है, पूरा का पूरा. इस चुनाब में लगातार आपको अपशब्द कहे जा रहे हैं, औरंग जेब कहा गया महाराश्टर के एक नेता ने, आपको बुरा लगता है, यूँ आपको गुस्सा आता है. ये जितनी घंड उसा लेंगे, जितना टीचर उसा लेंगे, कमल उतना ही जादा की. मेरे साथ इस चुनावी सीजन का सबसे बड़ा, जिसे कहते हैं, सबसे बड़े मेहमान है, यानि एक मेगा एस्क्लूसिफ इंटिव्यू देने के लिए हमारे साथ प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से में मौजूद हैं. मोदी जी आपका बिनंदने न्यूस 18 पे नमस्कार आपके सभी दर्शकों को भी हमारे नमस्कार तीन चरण संपूर्ण हो चुके हैं, ये चुनाव आपको कहा जाता हुआ देख रहा है, खास्तों पर तेलगू स्रेट्स में भी वोटिंग है. पहले तीन चरण के जो चुनाव हुए हैं, उससे मैं साब देख रहा हूँ, कि कॉंग्रेस पार्टी कहो या उसके साथी कहो, सबके सब एक प्रकार से दिशाहिन नजर आते हैं, आप देख के आपको कहीं पर भी इंडी अलाइंस नजर नहीं आएगा, वो नेता नहीं तहीं कर पा रहे हैं, वो एजेंडा तहीं नहीं कर पा रहे हैं, उनको लगता है कि मोदी का घोर विरोध, मोदी को गाली जलोच, उसी से उनका काम चल जाएगा, और वो उसी के आधार पर चुनाव जीतना चाहते हैं, देश इतना बड़ा देश, आज खास करके जुन्नाव जवान बद्दाता है, वो यह हम्मेशना सोचता है, कि पर आखिर कर इतने बड़ा देश, इतनी वीवी देता है, ऐसा कौन नेता है, जो इसको समाल पाएगा, नाम बताओ, इंडी एलाइंज के लोग नाम नहीं बता पा रहे हैं, और वो कहते हैं बाद में, फिर इतना भी कहते हैं कि भी, इंडी एक मैंने कहीं अगबार में पड़ा, वो एक ऐसी फॉर्मिला ला रहे हैं, जिस फॉर्मिला में पांच साल में पांच प्रधानमंत्री, हर वर्ष एक प्रधानमंत्री, अगर हर वर्ष एक प्रधानमंत्री वो लाएंगे, तो आप मुझे बताईए कि देश का क्या होगा अपको गाउं के लोग बढ़िया मेज़दार कथा सोनाते हैं एक बार दस किसाने खटे हुए और उन्हों ने सोचा कि भैई कुछ पानी के बिना क्या होगा तो मिलकर को नहीं पानी की जांच करने घ Botsmen बालएवाली लोग है तो उनको बुलाया तो कि व्धा पानी तो निकल सकता है अगर सो मिटर कर देंगे तो पानी अपन सीवले निकलेगा ऑगा है तो भी दबिस वह मिटर नंहीं आने कर लोग। तो पाँच साल में पाँच प्रधान मंत्री इतने बड़े देश को वो समझ भी नहीं पाएंगे विपक्ष क्या रहा है कि 400 पार की पहले मोदी जी बात कर रहे ते अब नहीं कर रहे हैं मैं कल भी बोला हूं जी अब वो ठीक है कि उनकी चिंता यह है कर पा करूं कर पाएंगे उनका एजक नहीं कि वो कितनी सिटे जीतें इवर कैसे जीतेंगे कि माने करापनी मुद्धान के एक 3-4 राज बागी है सबीराज्यों का प्रहुण कि आ कि आधी है बड़ी और चार सो पार बहुत आराम से देश की जनता करने वाली है विपक्स 19-24 में विपक्स के नाते भी विफल गया है जो लोग विपक्स के नाते भी विफल गये हो उनको इतना बड़े देश का कारवार कौन देगा लेकिन एक सवाल मन में आता है कि बीजेप अपने दम पर पाई हिंदी भाषी राजियों में एक तरह से बहुत बड़ी सीटे भारतियंता पार्टी कोमेडी लेकिन इस बार क्या वो रिपीट हो पाएगा और आप देखिए भारती जनता पार्टी जो आप इतनी पुरानी सोच के साथ बैठे हुए हो गोवा जी क्या हिंदी भाषी है क्या गुजरात हिंदी भाषी है क्या महराष्ट्र हिंदी भाषी है क्या असाम हिंदी भाषी है क्या बंगाल हिंदी भाषी है क्या करनाटर का हिंदी भाषी है क्या आज भारती जनता पार्टी पूरे देश में है और पूरे देश में मैं कह रहा हूं भा सबसे बड़ा सर्प्राइज देगा केरल तमिलाडू पुडिचेरी करनाटगा आंध्र तेलंगणा सभी में अइतिहासिक परिवर्तन आपको नजर आएगा और बहुत बड़ी सिद्धी भारतिय जैनता पार्टि और एंडिय के पक्ष में रहेगी जिए बिलकुर साफ नजर आता है और मैं मानता हूं कि तेलंग करेगा जिन राज्यों में राज्यों के चुनाव है वहाँ भी जहां भारतिय जनता पार्टी है वो रिपीट करेगी जहां एंडिय है वो नई सरकार बनेगी और इसलिए इन सभी राज्यों में सरकार बनना पैय है आंध्र तेलंगणा में भी क्लीन स्विफ होने वागा है एक मैं पूरदेश घुम रहा हूं चुनाफ के लिए एक चीज मैंने देखी इस चुनाफ में नरेटिव बार-बार बदले पहले नरेटिव आया रेजरवेशन का फिर आया नरेटिव की बीज़ेपी के लीडर्स के फेक वीडियो चलाए गए नरेटिव बार-बार बदल रह नेरेटीव एक ही है अपकी बार चार सो पार नेरेटीव वही है लेकिन लोग हताश है निरास हैं जो मुद्धों की तरास में हैं उनके लिए बार-बार वो खोज रहें कैसे ठीके कैसे लोगों के बीच में रहे इसलिए उनको यह खेल करना पड़ रहा है लेकिन वो नीचे तक लोगों को बात पहुंचा नहीं पा रहे हैं लेकिन उत्तर से दक्षन तक पूरफ से पश्चन तब एक नरेटिव है मोदी जी और यह हमारा अनलेसिस है वो है नरेंज मोदी एक नरेटिव है इस पर आप क्या चाहते हैं आप पर बहुत बड़ा एक प्रेशर है कि आप अपनी तीसरी टर्म में वापस आएं देश की जनता का प्यार यही मेरी बहुत बढ़ी शक्ति है जी देश की जनता के आशिरवात यही बहुत बेड़ी पुझी है और इसलिए प्र बेसर मैं देख रहा हूं कि इंडी एलाइंस में है क्योंकि उनकी इंडी एलाइंस बनी नहीं पा रहा है आप बनते ही बनते देखें केरल में जाके लेट उनका सबसे बड़ा साथी जी केरल में जाकर के ही उन्होंने उनको चुरा भूग दिया खुद चुनाव लड़ गए सबसे तीखी अलोचनाव सबसे तीखी भाषा अगर मैंने कहीं सुनी है तो वो मैंने में सुनी जहां कोंग्रे-पी तरीके से आलोचनावी और कोंग्रे-स ने अपने इंडियाल्हेंस के साथ ही ते खिलाब उनकी भड़ी करके मेरे मुह में बयान मट डालिए यह बयान है और विश्वस्त सलहकार का जो कॉंग्रेस के 30 साल तक और टॉप परिवार के सलहकार रहे हैं उन्हों ने कहा है कि ये तैय है और उन्हों करके लिए कि हम राम लगा को फिर से एक बार टैंट में बेज कर के रहेंगे ये उनके सलाकर ने कहा ये सब्सक्राय और देश को पुरा भरोसा है कि इस प्रकार की करने के अधत रहें के लिए कुछ भी करना है इनकी आधत है एक सवाल और हम वेहार की धर्ती पे है आर-ज़ी या लालू जी की do ओर या इंडिया अलाजैंस देखने को मिल रहा है लालू जी ने गंभीर चर्चा करके ताय किया था कि इस देश में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होना चाहिए बाबा साब अमबेड करके भी विचार बहुत पस्ट रहे हैं कि धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होना चाहिए पंडित नहरू भी इसी विचार के थे लेकिन उसके बावजुद भी राजनीती और सत्ता की भूख ने इनको इतना नीचे गिरा दिया है कि वो देश को फिर से एक बार धर्म के आधार पर बाटने के रास्ते खोज रहे हैं बाटने के तरीके खोज रहे हैं और उसमें धर्म जिसको देश की सेना के प्रति नफरत का भाव पड़ा हुआ है और इसलिए देश के सेना नायक को उन्होंने एक बार गली का गुंडा कहा था जिनकी भारत की सेना के प्रति यह भाव होंगे उनसे आप कैसे अप्रिक्षा कर सकते हो पाकिस्तान भी सर्जिकल स्ट्राइक न अगर हमारी बात नहीं माननी है हमारी देश के सेना की बात नहीं माननी है इस चुनाब में लगातार आपको अपशब्द कहे जा रहे हैं औरंग जीव कहा गया महाराष्टर के एक नेता ने एक और विपक्षी नेता ने आपको तुगलक का फिर उसके बाद ताना शाह का आपको बुरा लगता है यह आपको गुस्सा आता है इस पर देखिए हम तो और Daltonرج पोड कामदार है ने अतुमक कामदार लोगों जरम से गालिया सुन सुनखें। बड़े हुए हैं लोगों की लाते खाते खाते गाथे बड़े हुए हैं और इससे लिए इन चीजों का मन पे लेते नहीं हैं विप्रगार से गाली पूर बन गये हैं उर कई लोग मुझे कभी कुछते मोदी जी आपके इतनी बड़ी एनर्जी का रहश्य क्या है तो मैं कभी मजाग पर कहता हूं कि मैं डेली दो किलो गाली खाता हूं और उसी से मुझे उर्जया मिलती है देकि मेरी एक बहुत पुरानी कवीता है मुझे वियाद तो नहीं है लेकर उ मुझे जो पत्थर भाइकते हैं मैं उन्हीं पत्थरों से पत्थी बना देता हूं और मैं उसी से उपर चड़ जाता हूं अब दूसरा मैं कहता हूं कि जितनी घंड उचा लेंगे जितना कीचर उचा लेंगे कमल उतना ही ज्यादा खिलेगा एक सवाल आखरी यह है कि माता और भेनों का आप से विशेश लगा वैं कल हम बंगाल का वीडियो देख रहे थे उस बंगाल के वीडियो के अंदर महिलाएं मतलब उनके आखों में आसू आ रहे हैं एक इमोशनल कनेक्ट जो है इसको प्रधान मंत्री जी आप किस तरह से देखते हैं तो कि यह बहुत करने के लिए मेरी मात्रु शक्ति को एमपावर करना चाहिए त्री शक्ति को एमपावर करना चाहिए नारी शक्ति को बढ़ावा देना चाहिए तो मैं बड़ी सद्धा से एक पूजा भाव से काम करना हूं कृपा करके इसको राजनिति के तरह से जम्हत थो लिए और मैं जाता हूं मैं वैसा ही बक्ति भाफ से देश के मातायों की सेवा करो एस देनों की देश की बेटियों की सेवा करो। यूथ वोटर को जो फर्स्ट टाइम वोटर है उसको आपका मेसेज क्या होगा पधान मंत्री मोदी मेरा उन के लिए कोई मैसेज नहीं है मुझे तो देश के युवां का मैसेज चाहिए मैं देश के युवां की इच्छा कांख्षा के अनुसार चलना चाहता हूं हमने अभी जो पेंटी फोटी सेवन का विएन बनाया करी 35 लाख नवजवानों से मैंने फिल बैक लिया है और मैं अभी सो दिन का कारकम बनाया है मैं अभी सोच रहा हूं कि मैं 125 दिन का बनाओं और मैं 25 दिन जो है उसके लिए देश के युवां को पूछने वाला हूं ये 25 दिन के लिए उनके क्या सुजा हुअ है कौन्सर काम मैं पहले करें तो मैं इस पर कणरते देश के उगों को उनकी आशा अकांचाघन को यह द् less जिन आप से पूछना जाती है आपका धन्यवाद प्रधानमंत्री जी आपने हमें समय दिया और आप सौस से ज्यादा रैली और रोडशो कर चुके हैं इतनी उर्जा आप कहां से लेकर आते हैं धन्यवाद जी धन्यवाद प्रधानमंत्री मोजी